Hii everyone, नमस्कार, welcome back to my channel Haridwar family vlogs. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज आपके साथ शेयर करूँगी रेडीमेड कुर्तियाँ, हुडीज़, जो गर्ल्स हुडीज़ होती हैं, बहुत ज़्यादा बड़ा साइज़ नहीं होगा, तो 15-16 साल की जो गर्ल्स होती हैं तो उनके लिए हुडीज़ दिखाऊंगी। और कुर्ती आज थोड़ा अच्छा ब्रांड है, साइज़ वाइज बताऊंगी जो भी इनका साइज़ होगा। और बहुत ही अच्छी कुर्तियां हैं, आपको कहीं मॉल से या किसी भी बड़े आप शोरूम से ले ये कुर्तियां तो इनके प्राइस बहुत ज़्यादा होते हैं। आप कहीं पे भी सर्च कर लेना ऑनलाइन इस तरह की कुर्तियां, तो आपको इससे बहुत ज़्यादा प्राइस मिलने वाले हैं, बहुत ही रिजनेबल प्राइस होंगे। 1200 से 1350 तक की ये मैं आपको ये साथ यहाँ पे कुर्तियाँ शेयर करूँगी। प्राइस अलग-अलग नहीं बताऊंगी, बस ये बता रही हूँ 1200 से 1350 तक इनका प्राइस रहने वाला है। ज़्यादातर 1200 1250 रहने वाला है, 1300 1350 एक आध का ही रहेगा जो यहाँ पे ये कुर्तियाँ रखी हैं, इनकी बात कर रही हूँ। बाकी कुछ प्लाजो सेट्स दिखाऊंगी जो वूलन वाले हैं और हुडी दिखाऊंगी, तो ये सब आपके साथ यहाँ पे शेयर करूंगी। चलिए आज ज़्यादा देर नहीं करते, शुरू करते हैं आज का वीडियो। और उससे पहले व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और जो भी आपको कुर्ती या जो भी आपको पसंद आता है उसका आप स्क्रीनशॉट लें, व्हाट्सएप पर सेंड करें। बाकी के प्राइस डिटेल जो भी आपको चाहिए वहाँ पे मिल जाएगी। लेकिन फैब्रिक बहुत ही सॉफ्ट रहने वाला है, बहुत ही अच्छी कुर्तियाँ हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो पहली कुर्ती ये आएगी। कुर्ती आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने पहले ही सारी कुर्ती डाल के रखी है यहाँ पे। बहुत ही सॉफ्ट इसका फैब्रिक है, बहुत ही सॉफ्ट, हार्ड वाला बिल्कुल नहीं है। देखिए इस तरह से। और आपको नेक पे इसकी ये वाला डिजाइन मिलेगा नेक पे। और देखिए कंपनी मैं आपको बताऊं, प्रेस्टन कंपनी की कुर्तियां हैं ये। बहुत ज़्यादा हाई वाला ब्रांड भी नहीं है, लेकिन अच्छी है। और साइज़ की इसके बात करूं तो एक्सल इसका साइज़ रहने वाला है। देखिए एक्सल साइज में कुर्ती आएगी और गले पे नेक पे ये डिज़ाइन मिलेगा। देखिए ये वाला डिज़ाइन मिलेगा। बाकी सारी कुर्ती प्रिंट में रहने वाली है, बैक भी प्रिंट आएगा। और इसकी स्लीव्स की बात करूं तो बेल स्लीव्स आपको मिलने वाली हैं। बेल स्लीव्स में कुर्ती आएगी, बहुत ही फिनिशिंग है, बहुत अच्छी कुर्ती है। देखिए, और साइज आपको यहाँ से ऐसे भी दिखाई दे रहा होगा। तो एक्सल से डबल एक्सल तक ये कुर्ती आ जाएगी। ऐसा नहीं है इस पे एक्सल है, क्योंकि जो इसका फैब्रिक है काफ़ी स्ट्रेचेबल है, आप देख सकते हैं। देखिए इस तरह से है, तो ये डबल एक्सल को भी कुर्ती आ जाएगी, क्योंकि एक्सल साइज मुझे आता है और मुझे तो शायद ये बहुत लूज रहने वाली है, तो ये एक्सल को भी आ जाएगी और डबल एक्सल को भी आ जाएगी।
देखिए, और प्राइस मैंने बता दिया 1200 से शुरू होके साढ़े तेरह सौ तक इन कुर्तियों का प्राइस जाने वाला है। तो ये ऐसा, और लुक आपको इसका ऊपर स्क्रीन पे डमी में लगे हुए दिखाई देगा तो वहाँ से आप चेक अच्छे से कर सकते हैं, देख सकते हैं। अब देखते हैं अगली कुर्ती। अगली कुर्ती का भी जो है स्टफ ऐसा ही रहने वाला है, सेम उसी स्टफ की है, ये भी बहुत ही सॉफ्ट स्टफ है। ये इस तरह से इसकी नेक पे डिज़ाइन आएगा, सिंपल कॉलर वाली इसकी नेक आने वाली है, ये वाली एक्सल साइज़ में आएगी और साइड में इसके ये पैटर्न बना हुआ है, साइड में प्रिंट हो गया, बीच में इसका प्लेन हो गया। तो इस तरह से इसका पैटर्न आने वाला है। कपड़ा प्योर वूलन, बहुत ही अच्छा सॉफ्टनेस है, देखिए स्टिच है काफ़ी। और बैक इसके बात करूं, बैक इसका पूरा इस तरह से प्रिंट आएगा, ये वाला। और स्लीव्स आपको इसकी भी बेल स्लीव्स मिलने वाली हैं, देखिए इस तरह से। और बहुत ही फिनिशिंग के साथ आप देख सकते हैं, देखिए बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है कुर्ती में। तो लुक आपको इसका भी ऊपर डमी में नजर आएगा स्क्रीन पे, तो आप वहां से अच्छे से देख सकते हैं कि इसका लुक कैसा आने वाला है। अब देखते हैं अगली कुर्ती। अगली कुर्ती आपको जैकेट में मिलेगी और ये जो इसका श्रग है, हाफ श्रग बोल सकते हैं या जैकेट जो भी आप बोलना चाहें, ये अलग हो जाएगा। ये इसमें जो है अटैच नहीं है, अटैच नहीं है, ऊपर से डाली हुई जैकेट है। इसको आप निकाल भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। किसी और पे आप डालना चाहें तो ये उस पे भी आ जाएगी। गाजरी पिंक कलर में कुर्ती है, बैक में भी इसी तरह से इसकी जैकेट आएगी। ये देखिए जाली वाली जैकेट इसकी है, जो क्रोशिया से डिजाइन बने हुए होते हैं, तो उस तरह की ये फैंसी इसकी जैकेट है, देखिए। और साइज की बात करूं तो साइज इसमें डबल एक्सल आपको मिलने वाला है, देखिए। और बैक पे इस तरह से पट्टी, मतलब जो है इसकी नेक, ये चौड़े वाले डिजाइन में आएगी, देखिए यहाँ तक इस तरह से। और स्लीव्स की बात करूं तो प्लेन रहने वाली है। ये इसका बैक आएगा, बहुत ही अच्छा वार्म स्टफ है इसका। गरम कुर्ती है, पूरी सारी गरम कुर्ती है, देखिए। और फिनिशिंग की बात करूं, फिनिशिंग बहुत ही अच्छी कुर्तियों में रहने वाली है। इस प्राइस में आपको ये कुर्ती नहीं मिलेंगी, ये मैं फुल गारंटी आपको देती हूँ। आप सर्च करके देख लेना और तब मुझे बोलिएगा। और इसका येलो कलर है, सेम वही जैकेट है, सेम वही कुर्ती है, लेकिन इसमें साइज़ की बात करूं तो इसमें साइज़ एक्सल रहने वाला है। और थोड़ा सा कलर जो है रियल नहीं आ रहा है, अच्छा कलर है, बहुत ही ब्लैक जैकेट के साथ बहुत ही अच्छा लग रहा है। सेम प्राइस के साथ सेम स्टफ सब कुछ सेम है, बस फर्क है तो साइज का। वो डबल एक्सल में थी, येलो वाली एक्सल में है। तो देखिएगा, कोई भी कुर्ती आपको पसंद आए तो आप स्क्रीनशॉट लें और व्हाट्सएप पर सेंड करें।
अब देखते हैं अगली कुर्ती। अगली कुर्ती जो है नेवी ब्लू कलर में आएगी। हाफ़ ये वाला कलर आएगा, जो रामा ग्रीन कलर होता है वो वाला कलर है हाफ़ कुर्ती में। और देखिए, ये इस पे अम्ब्रेला के इस तरह से थ्रेडिंग के डिज़ाइन बने हुए हैं। थ्रेड से काम है ये। थ्रेड से काम है, रेशम वाला जो थ्रेड होता है, देखिए ये वाला। तो इस तरह से इस पे काम आएगा एक साइड में। और यहाँ पे आप इसका पैटर्न देख सकते हैं, ये वाला पैटर्न आएगा, बटन लगे हुए हैं तो इस तरह से पट्टियाँ लगी हुई हैं। और गले की इसके बात करो तो नेक पे इसके कॉलर का डिज़ाइन आने वाला है। तो इस तरह से इसकी नेक बनी हुई आएगी और साइज़ की इसके बात करूँ तो साइज़ इसका एक्सल रहने वाला है। इसकी भी आपको अम्ब्रेला स्लीव्स मिलेंगी। देखिए, बेल स्लीव्स या अम्ब्रेला स्लीव्स जो भी आप बोलना चाहे, बेल स्लीव्स है वैसे, बेल स्लीव्स मिलेंगी और स्टफ इसका बिल्कुल प्योर गर्म रहने वाला है, वार्म कुर्ती है पूरी, तो वूलन में कुर्ती रहेगी और बैक इसकी नेवी ब्लू आएगी। देखिए, इसकी भी पूरी पिक आपको जो है डमी पे नजर आएगी, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, अच्छे से वहां पे इसका लुक नजर आएगा। ये है इसका दूसरा कलर, ब्लैक और रेड के साथ। ब्लैक पे यही अम्ब्रेला के डिजाइन बने हुए हैं, थ्रेड से रेशम वर्क है और हाफ में आएगा रेड कलर और इसी तरह से पूरा पैटर्न आने वाला है। और साइज ये है लार्ज साइज और बैक इसकी प्लेन आने वाली है और स्लीव्स आपको ये अम्ब्रेला मिलेंगी। देखिए बहुत ही सुंदर सा कंट्रास्ट है रेड के साथ ब्लैक का, तो बहुत ही ब्यूटीफुल सी कुर्ती है राउंड नेक के साथ और कॉलर वाली नेक आएगी। तो अब देखते हैं ये वाली कुर्ती, ये भी सेम ब्रांड की कुर्ती आने वाली है और इस पे ये वर्क है, जरी वर्क नहीं है, रेशम वर्क आएगा, पूरा वर्क जो है रेशम है और रेड और गोल्डन के साथ इस पे वर्क है और स्टोन का भी काम इस पे है। और जो कुर्ती का स्टाइल है तो वो शेरवानी स्टाइल रहने वाला है। शेरवानी स्टाइल में ये कुर्ती है, नीचे आपको ये पाइपिंग मिलेगी, ये वूलन नहीं है, ये कपड़े की पाइपिंग लगी हुई है, मतलब बॉर्डर इसका जो है वो कपड़े वाला है। ये जो पाइपिंग इसकी लगी हुई है ये कपड़े की है। और कॉलर में कुर्ती आएगी, शेरवानी स्टाइल, बटन मिलेंगे इस तरह से ऊपर तक और ओपन यहाँ से रहने वाली है, इतनी ओपन आएगी, पूरी वार्म कुर्ती है, बहुत गर्म स्टफ है। और कॉलर में इसकी नेक आएगी, जो बंद वाले कॉलर होते हैं वो वाले। और जो साइज की बात करूं तो एक्सल इसका साइज रहने वाला है। ज़्यादातर कुर्तियां जो है एक्सल में ही आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि एक्सल कुर्तियाँ सबको लगभग आ जाती हैं मीडियम लेडीज़ को। और यही वाला बॉर्डर आपको स्लीव्स पे मिलेगा जो इसके नीचे पल्ले पर था, तो ये वाला बॉर्डर मिलेगा और बाकी स्लीव्स आएंगी प्लेन। देखिए, और बैक भी इसकी इसी कलर की डार्क ग्रे कलर की प्लेन आएगी। डार्क ग्रे कलर है ये, लाइट नहीं है और ब्लैक नहीं है, डार्क ग्रे कलर है।
तो ये कुर्ती आपको ऐसे जो है यहाँ पे मिलने वाली है। देखिए, ये वाला लुक आएगा, बाकी आपको डमी पे नज़र आ जाएगा। अब बात करती हूँ अगली कुर्ती की। अब ये जो है वुलन वाला यहाँ पे मैं फ्रॉक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो बिल्कुल एकदम डेफोडिल या फिर अलग अलग ब्रांड की वूल होती है, सॉफ्ट वाली वूल है। इसका मैंने पहले भी आपके साथ कुर्ती शेयर की है और ये कुर्ती मैंने आपको भेजी भी है किसी ना किसी को। इसके कलर है मेरे पास थे, मतलब अब नहीं है, इसके कलर मेरे पास थे, लेकिन अब ये ग्रे और ब्लैक में ही आपको मिलने वाली है। नीचे ये वाला इसका बॉर्डर आ जाता है, ऊपर से डिजाइन ये आएगा और गले पे इसकी जो नेक पे डिजाइन रहने वाला है वो इस तरह से रहेगा। बहुत ही प्यारा सा प्रिटी सा लुक आता है इस कुर्ती का। तो ये भी आपको डमी पे नजर आएगी किस तरह से इसका फिटिंग आने वाला है। और बैक की इसकी बात करूं, बैक पे भी इसकी सेम प्रिंट रहने वाला है, मतलब डिजाइन रहने वाला है, प्रिंट बोल रही हूँ सॉरी, वुलन में प्रिंट तो नहीं होता। और ये इसकी स्लीव्स आएंगी, स्लीव्स पे भी यही बॉर्डर मिलने वाला है। ऑल ओवर कुर्ती लगभग एक ही डिजाइन में आपको ये मिलेगी, देखिए। और ये भी आपको एक्सल साइज में मिलेगी, एक्सल साइज है, बैक फ्रंट सब सेम रहने वाला है, देखिए। अब बात करती हूँ अगली कुर्ती की, जो कि बहुत ही मोटे स्टफ में प्योर वूलन में कुर्ती है और थोड़ी आपको जो है पार्टी वेयर कुर्ती ये मिलने वाली है। नेक पे इसकी हैंडवर्क है, नेट के साथ ये हैंडवर्क आएगा सारा और नेट पे है ये काम इसका। गला इस तरह से आएगा, नेक पे डिजाइन देखिए कितना प्यारा लग रहा है। ये कुर्ती उस तरह की है, इसमें कुछ भी आपको गले में डालने की जरूरत नहीं है। और बैक में इसके आपको ये हुक मिलेगा, ये वाला बैक में हुक मिलेगा यहाँ पे। और बैक भी इसी तरह से प्रिंट आएगी, मतलब डिजाइन आएगा बैक में भी और फ्रंट पे भी। ये इसकी सेम स्लीव्स रहने वाली है, ये वाली लॉन्ग लेंथ कुर्ती है और साइज इसका भी एक्सल रहने वाला है। देखिए फिटिंग बहुत अच्छी है कुर्ती की, आप लोग सेप से ही देख सकते हैं यहाँ पे एक्सल वालों को, लेकिन जो थोड़ा लेंथ है जिनकी, लंबी लेडी के लिए ये कुर्ती है, बहुत ही अच्छी। डबल एक्सल को भी आ जाएगी क्योंकि स्ट्रेच काफ़ी है, एक्सल से डबल एक्सल दोनों को ये आ जाएगी, लेकिन कम हाइट वालों के लिए बहुत ही लॉन्ग रहेगी। ये ज़्यादा हाइट वालों के लिए सही है। आप इसका चाहे प्लाजो सेट बना सकते हैं, ब्लैक प्लाजो इसके नीचे लगा के, तो आपका ये प्लाजो सेट बन जाएगा। अब देखते हैं अगली कुर्ती, बहुत ही सुंदर सी ब्यूटीफुल सी कुर्ती मैंने ये आपके साथ शेयर की। देखिए ये कुर्ती भी सेम ब्रांड की रहने वाली है जो मैंने अभी पहले आपके साथ शेयर की, ये मैं लगाना साथ में भूल गई थी। ये सॉफ्ट स्टफ में कुर्ती रहने वाली है, सिरोस्की वर्क आएगा और कुर्ती का जो कलर है वो रियल नहीं आ रहा, कलर है इसका बहुत ही प्यारा सा मस्टर्ड कलर, मस्टर्ड कलर में कुर्ती है, सिरोस्की वर्क है। देखिए पूरी कुर्ती पे सिरोस्की वर्क आपको मिलने वाला है और पल्ले पे ये बॉर्डर आएगा, ये वाला बॉर्डर आएगा। बैक इसकी प्लेन आने वाली है।
पूरी पे सिरोस्की वर्क है और देखिए पॉकेट जो आपको मिलने वाली है, पॉकेट पे आपको इस तरह से बटन मिलेगा, फैंसी बटन। तो ये पॉकेट आने वाली है। और नेक की इसके बात करूँ तो नेक का डिज़ाइन देखिए कितना प्यारा डिज़ाइन है नेक का। छोटा सा नेक, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बना हुआ है नेक के ऊपर सिरोस्की वर्क के साथ और कट बॉर्डर में इसकी नेक बनी हुई है। आप देख सकते हैं कट बॉर्डर का डिज़ाइन है, बहुत ही प्यारा सा। और साइज़ की इसके बात करूँ तो लार्ज साइज़ इसका रहने वाला है, लार्ज मीडियम इनको ये कुर्ती आराम से आ जाएगी। तो ये इसका साइज़ है और स्लीव्स प्लेन आने वाली है, देखिए इस तरह से। लेकिन स्टफ बहुत ही अच्छा है, बहुत ही सॉफ्ट स्टफ की ये कुर्ती है। जिनको मोटे वुलन पहनना पसंद नहीं है तो उनके लिए ये कुर्ती बहुत अच्छी है। और अब इसके कलर देख लेते हैं। एक कलर इसका ये रेड कलर आएगा। देखिए डिजाइन सब में अलग आने वाले हैं। इसकी नेक इस तरह से आएगी और ये है एक्सल साइज की। एक्सल साइज आएगा, रेड कलर डिजाइन आएगा। नीचे तक इसी तरह से इसका पैटर्न रहने वाला है, अलग पैटर्न है। इसका डिजाइन पहले वाले जैसा है, एक्सल इसका साइज है, एक्सल में है। और देखिए डिजाइन वही नेक आएगी कट बॉर्डर के साथ जो मस्टर्ड की मैंने दिखाई है, लेकिन डिजाइन अलग आएगा नीचे तक। कलर सेम है, डिजाइन अलग है, साइज एक्सल है। तो जो भी कुर्ती आपको पसंद हो आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा और व्हाट्सएप पर सेंड करिएगा। तो देखिए सबसे पहला जो है प्लाजो सेट आपको मिलने वाला है ग्रे कलर का। ग्रे कलर में ये आएगा और जो स्टफ है इसका बहुत ही अच्छी वुलन है, सॉफ्ट वाली, लाइट वेट वाला। और डिजाइन तो देखिए कितना प्यारा है। ये इसकी नेक बनी हुई है इस तरह से यहाँ तक, ये नेक पे डिजाइन आने वाला है, बहुत ही सुंदर सी नेक है। और स्टफ की बात करूं तो बहुत ही सॉफ्ट है सच में। ये तो आपको फील करके ही पता लगेगा, मैं तो बोलती हूँ <laughs> क्योंकि मैं तो फील कर रही हूँ यहाँ पे, बहुत ही अच्छा है। और ये इसकी स्लीव्स आएंगी प्लेन में ग्रे, क्योंकि बैक इसकी जो है ये प्लेन आने वाली है। लाइट ग्रे कलर है, डार्क नहीं। लाइट ग्रे के साथ ब्लैक का कॉम्बिनेशन है, बहुत ही अच्छा। तो ये इसकी कुर्ती आएगी और एक्सल साइज है, जो फोर्टी टू साइज जिसको आता है तो उनके लिए प्लाजो सेट बहुत अच्छा है। हालांकि वो थोड़ा बड़ा भी चल जाएगा, फोर्टी फोर तक भी ये आराम से आ जाएगा। तो जिनको फोर्टी टू या फोर्टी फोर कोई भी साइज आता है उन दोनों के लिए साइज बिल्कुल परफेक्ट है। और कैटलॉग देख लीजिए आप इसकी किस तरह से लुक आने वाला है। वैसे आपको डमी पे नजर आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे भी देख लीजिए थोड़ा सा। अब मैं इसका आपको प्लाजो सेट दिखाती हूँ। ये इसका प्लाजो आने वाला है, देखिए नीचे ये वाला पैटर्न रहेगा बॉर्डर वाला, ऊपर प्लेन आएगा। देखिए अच्छा स्टफ है। तो एक प्लाजो सेट आपका ये हो गया। अब देखते हैं अगला। अगला प्लाजो सेट आपको ये मिलेगा, रानी कलर या मर्जेंटा कलर, जो भी आप बोलना चाहें। और इसके साइज की बात करूं तो ये लार्ज मीडियम साइज है, लार्ज को भी आएगा, मीडियम को भी आएगा।
और ये इस पे इस तरह से डिज़ाइन है। रानी के साथ गोल्डन कलर का है, सिरोस्की वर्क है। और कलर इसमें इसका जो है अजीब सा आ रहा है, इतना अच्छा कलर है इसका, इतना डार्क नहीं है। कैमरे, ये वाला, देखिए यहाँ पे देखिए, ये इसका रियल कलर आने वाला है, ये वाला। जो फ़िलहाल दिख रहा है ये रियल है, लेकिन थोड़ा सा कलर चेंज हो रहा है। फिटिंग बहुत अच्छी आने वाली है लार्ज मीडियम को। ये इसकी स्लीव्स आएँगी प्लेन में और नेक इसकी इस तरह से आएगी, देखिए। नेक बहुत ही प्यारी सी बनी हुई है, छोटा सा नेक है और बैक इसका प्लेन आने वाला है, ये वाला। अब इसका प्लाजो देख लेते हैं, ये इसका प्लाजो आएगा। इसका प्लाजो में पूरे में प्रिंट आने वाला है, नीचे ये बॉर्डर आएगा, जो सूट के बीच में बॉर्डर है, ये बॉर्डर आने वाला है और बाकी पूरा डिज़ाइन आएगा। ऑल ओवर मतलब बोल सकते हैं। अब देखते हैं अगला प्लाजो सेट। तो देखिए, अगला प्लाजो सेट भी सिरोस्की वर्क के साथ है। हल्का हल्का सिरोस्की वर्क मिलेगा आपको। गोल्डन और ग्रे का कॉम्बिनेशन है, लेकिन ये ग्रे थोड़ा सा अलग है। जो ग्रीनिश सा ग्रे होता है, वो वाला कलर है ये। इस तरह से इस पे वर्क आएगा और ये जो इसका आप देख रहे हैं, सब अंदर से ही है, ऊपर से कुछ भी नहीं है। हल्का हल्का सिरोस्की वर्क मिलेगा और नेक इसकी भी इसी तरह से आएगी। बहुत ही अच्छी नेक है, डबल बॉर्डर के साथ आपको मिल रही है, देखिए। और स्लीव्स प्लेन आएँगी ग्रे में। बैक भी इसकी प्लेन आने वाली है। इसमें क्या है, ये प्रिंट तो साथ में मतलब वीविंग वाला काम तो मिल ही रहा है, साथ में डिज़ाइन बुनाई बोलते हैं जिसको, तो बुनाई का वर्क भी इसमें है। देखिए ये वाला जो साइड में है ये बुनाई है, तो बुनाई वाला डिज़ाइन भी इसमें मिलने वाला है आपको। और साइज़ की बात करूँ तो मीडियम साइज़ रहने वाला है, लार्ज साइज़, लार्ज मीडियम दोनों को ये आ जाएगा। ये इसका प्लाजो आएगा, देखिए ये वाला, ये बॉर्डर आएगा प्लाजो का नीचे, बाकी प्लेन आएगा। देखिए इस तरह से इसका प्लाजो आएगा और प्लाजो बहुत ही लूज है, अच्छा है, क्योंकि यहाँ से फिर थाई पे से टाइट होता है तो कई बार, लेकिन इसमें मियानी वगैरह है तो अच्छे से ये आ जाएगा। अब देखते हैं लास्ट प्लाजो सेट, क्योंकि वीडियो बहुत हो गई है। देखिए तो देखिए ये कितना सुंदर सा प्लाजो सेट है और गाजरी कलर क्या पीच कलर कुछ इस तरह का इसका है कलर, मिक्स सा कलर है इसका, ना ही गाजरी है और ना ही पीच है, दोनों का कॉम्बिनेशन है। और इसमें थोड़ा सा चेंज आ रहा है, डार्क सा आ रहा है, इसका कलर थोड़ा सा लाइट है, पीच कलर ही बोल सकते हैं, peach orange, orange peach colour है इसका। देखिए ऑरेंज पीच कलर के साथ। और नेक देखिए इसकी, नेक बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिजाइन है, कलर है, आप देख सकते हैं। बटन मिलने वाले हैं दो, और नेक कॉलर देखिए कितने अच्छे से फिनिशिंग के साथ ये प्लाजो सेट है। और साथ में आपको इसके हल्का हल्का जरी वर्क मिलेगा। पहले ही बोल दे रही हूँ, इसमें हल्का सा जरी वर्क है। जो ये आपको शाइन आ रही है तो ये हल्का सा इसमें जरी का काम है। जैसे बुनाई में एक तार जरी का हल्का सा लगा हुआ है, लेकिन बहुत ही सुंदर है, बहुत ही अच्छी शाइन आ रही है इसमें। और साइज़ इसका भी मीडियम लार्ज रहने वाला है।
पलाज्जो।
बैक इसकी प्लेन आएगी, स्लीव्स प्लेन आएंगी। ये इसका प्लाजो आएगा। और प्लाजो में इसके जो डिज़ाइन है थोड़ा सा इस तरह से आएगा, एक साइड से थोड़ा सा ऊपर है और एक साइड इसका कोना थोड़ा सा नीचे है। तो इस तरह से डिज़ाइन हुआ है ये प्लाजो। देखिए ये वाला ऐसे, यहाँ से कम है और यहाँ से ऐसे है। देखिए ये इसका प्लाजो आएगा बॉर्डर के साथ, बाकी प्लेन आएगा। देखिए ये वाला सॉफ्ट है वूल, हार्ड वूल का मैंने आपको एक भी यहाँ पे नहीं दिखाई है कोई कुर्ती प्लाजो कुछ भी, सब बहुत ही सॉफ्ट रहने वाले हैं। और हुडी मैंने बोला था आपसे, लेकिन हुडी यहाँ पे नहीं दिखा पाऊंगी, बहुत ही बड़ी वीडियो हो जाएगी। नाइट सूट भी मिल जाएंगे, जो ब्लैंकेट वाले स्टफ के आ रहे हैं वो नाइट सूट मिल जाएंगे गर्ल्स के। और कार्डिगन का भी मेरे पास कमेंट व्हाट्सएप पे आ रहे हैं मैसेज, लेकिन कार्डिगन की वीडियो नहीं बना पाऊंगी। कार्डिगन भी बहुत अच्छे अच्छे आए हैं, शॉर्ट वाले कार्डिगन होते हैं जो लेडीज़ वाले। अगर आपको कुछ भी पसंद आया हो तो स्क्रीनशॉट लीजिए, व्हाट्सएप पर सेंड कर दीजिएगा। और अब मिलूंगी कल आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.